नमस्कार और स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल पर 15 अगस्त 2022 को जिस वक्त हम और आप मिलकर आजादी का अमरित मुहसब मना रहे थे और अपने अपने घरों में बैट कर माननिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी का भाशन सुन रहे थे उस अपने भाशन पे प्रधान मंत्री मोदी ने एक बात कही थी कि अपने अंदर महिलाओ के लिए अपनी भावना को सुच रखिये साफ रखिये लेकिन उसी दिन 15 अगस्त 2022 को बिलकिस बानों के साथ जो दुशकन हुआ था उसके 11 आरोपियों को रिहा कर दिया जाता है बिलकिस के साथ दुषकन के था बल्कि 14 लोगों की हत्या भी की थी उन लोगों को रिहा कर दिया जाता है जेल से चूटेने के बाद इन लोगों का स्वागत इस तरीके से किया जाता है कि अजादी के अमरेक मोहतसब पर भारत को अजादी इन्होंने ही दिलाई हो इन लोगों का तिलत लगाकर माना पहनाकर स्वागत लिया जाता है इनके पैर भी छुए जाते हैं और इनका स्वागत हैराणी की बात देखिए कि इनका स्वागत ना किवल पुरूश बलकि महिला भी करती है और इन 11 लोगों की विहाई पर प्रधान मंत्री के साथ साथ केंद्र में बैठी सभी महिला मंत्री मौन भारन किये हुए उन लोगों ने अभी तक इस विशे पर एक शब्द तक नहीं कहा लेकिन बिल्किस के साथ जो आरोप जो दुशकर्म हुआ वो है क्या 2002 में गोद्राकान के दुरान बिल्किस के साथ दुशकर्म किया गया जब वो पांच महिने की गर्गवती थी ना केवल बिल्किस के साथ बल्कि उसकी मा के साथ भी दुशकर्म किया गया बिल्किस के आँखों के सामने उसके तीन साल की बच्ची को मोद की घाट उताद दिया जाता है और उसके परिवार के साथ लोगों के साथ साथ 14 और लोगों की हत्याग कर दी जाती है लेकिन अब सवाल यह उगता है कि इन 11 लोगों को आफिर रिहाई दी जी गए इन लोगों की रिहाई पर बीजेपी के विधायक सीके राउत जी का कहना है कि यह सभी लोग ब्राह्मन हैं और ब्राह्मन के संसकार बिल्कुल अच्छे होते हैं और इन 11 लोग जो ब्राह्मन हैं इन लोगों के संस्कार आपके सामने हैं कि इन लोगों ने बिल्किस बानों के साथ उसकी मा के साथ और इन लोगों को मौत के घार पुता रहा है इन ब्राह्मन के संस्कार आपके सामने है इतना ही नहीं गुजरात सरकार का ये कहना है कि जेल म अगर किसी को उमर कैद के सजा होती है तो इस पर कानून क्या रहता है अगर किसी को उमर कैद की सजा होती है तो उस पर कानून ये कहता है कि यदि व्यक्ति ने आरोपी ने 14 साल की सजा काट ली उसके बाद वो अपनी रिहाई के लिए अपील कर सकता है उस अपील के दोरान ये देखा जाता है बकाइदा कि उसका जो वहवार था जेल में वो किस तरीके का था उसने जो भी पाप किया है उस अपराद के प्रकरति की समिक्षा की जाती है और उसके बाद ये फैसना लिया जाता है कि उसकी रिहाई करनी है कि नहीं करनी और अगर करनी है तो कैसे करनी है या फिर अगर उसकी सजा कम करनी है तो उसकी सजा कितनी कम करनी है ये सब देख कर किया जाता है लेकिन ध्यान रहे कि ये सब छोटे अपराद में किया जाता है संगीन अपराद में नहीं और इन लोगों की रिहाई से ये पता चलता है कि 14 लोगों की हत्या और बिल्किस बानों और उसकी मां के साथ किया गया दुश्कर्म कोई भी संगीन अपराध नहीं है इन लोगों के दिये तीन औरतों ने सुप्रीम कोर्ट में PIL दर्ज कर सुप्रीम कोर्ट को चुनोती दी है इन लोगों का कहना है कि जो भी इन लोगों की रिहाई की गई है वो बिल्कुल भी जनहित में नहीं है इन लोगों के रिहाई नहीं होनी चाहिए और इन लोगों की गिरफतारी जल्द से जल्द दुबारा की जानी चाहिए इन लोगों का कहना है कि इन लोगों का कोई इरादा नहीं है कि ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कोई सवाल उठा रहे हैं बल्कि जो तर्क और आधार दिया गया है कि चोदा लोगों की हत्या और बिल्किस के रेप कांड में जिन लोगों की रिहाई गी गई है वो रिहाई किस बदौलत पर की गई है इन लोगों का बस इतना ससावाल है और इन लोगों का कहना है कि इन लोगों की जल्द से जल्द ग पारे करता रूप रेखा वर्मा इन तीम लोगोंने याचिका धर्च किया और सुप्रीम कूर्ड को चुमती दी है CGI NW रमन्ना की बैंच पर जो अबवाई होती है उन्होंने याचिका करता की वकी वकीर से पुछा तो उन्होंने कहा की उन्होंने इस वाल कि सजा का छूट का फैसला सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर हुआ है या नहीं हुआ है यह आखिर यह फैसला किस तरीके से लिया गया है तो इस पर सीनियर एड़ोकेट कपेल सिब्बन का कहना है कि जस्टिस अजयरस्तोगी की अगवाई वाली बैंच ने कहा है कि सजा सुनात में सिर्फ और सिर्फ ना इंसाफी लगी है उस दोरान अपराज को नजर अंदाज करते हुए 14 लोगों की हत्या और बिल्किस और बिल्किस की मां के साथ किये गए दुश्कन को नजर अंदाज किया गया है तो क्या इसमें इन 11 लोगों की इन 11 ब्रहमन की रिहाई उचित है मैं बात कहना चाहती हूं कि इस दुनिया में आदमी की मोद से बड़ा कुछ भी नहीं है ना इश्वर ना ज्यान और ना ही चुनाव अभी के लिए सिर्फ इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद